हेलो डियर स्टूडेंट्स, आइए जानें Google Classroom में होमवर्क कैसे शेयर किया जाता है। सबसे पहले आप Google Classroom ओपन करेंगे, उसके बाद आप अपनी क्लास पर जाएंगे। क्लास सेलेक्ट करने के बाद नीचे क्लास वर्क आपको दिखाई देगा, उस पर क्लिक कीजिए। फिर आपको जो असाइनमेंट गिवन होगी उस पर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद नीचे आपको ऐड वर्क का ऑप्शन दिखाई देगा, उस पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे बहुत सारे ऑप्शंस खुल गए हैं। ड्राइव है, camera upload, photo, file, link etcetera. तो उसमें से अगर आपने कैमरा से फ़ोटो क्लिक करके तभी देना है या आपके पास फाइल सेव है पहले से ही, तो उस ऑप्शन को आप क्लिक करेंगे। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो क्लिक करने के बाद आपको ये आपकी जहाँ पर होगी उस जगह लेकर जाएगा। आपने जो भी आपका होमवर्क है यहाँ से उसको सेलेक्ट कीजिए। जैसे ही आप अपने होमवर्क को सेलेक्ट करते हैं तो ये अपलोड करना स्टार्ट करता है। आप वेट कीजिए जब तक ये आपको टर्न इन का ऑप्शन नहीं दिखाता। अब देखिए ये टर्न इन का ऑप्शन आ गया, इस पर क्लिक करेंगे। टर्न इन पर क्लिक करने के बाद ये आपसे पूछता है कि आप क्या सबमिट करना चाहते हैं, तो टर्न इन करेंगे तो ये आपका जो होमवर्क है वो आपका सेव हो जाएगा। ठीक है, अगर आपको लगता है कि जो होमवर्क है शायद गलती से आपने गलत सेंड कर दिया है, तो आप क्या करेंगे, वापस से अपने होमवर्क को चेक करने के लिए होमवर्क के ऊपर जो आपने भेजा है उसी फाइल पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपके पास जो है नीचे ऑप्शन आता है कि आप उसको जो है अनसबमिट करना चाहते हैं या कोई कमेंट ऐड करना चाहते हैं या उसको डिलीट करना चाहते हैं, तो आप उसमें से अकॉर्डिंगली कर सकते हैं। उसके बाद आपका जो होमवर्क है वो शेयर हो जाएगा और ये यहाँ पर परमानेंटली सेव रहेगा जब तक ये डिलीट नहीं किया जाता।